तो नेक्स्ट हेडिंग लिखिए इसमें फर्टिलाइजेशन Cockroach के बारे में। तो ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि इसके अंदर फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, है इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा। और Cockroach की पॉपुलेशन एकदम से सडनली ग्रो क्यों होती है? क्योंकि अगर हम ऊथिका के बारे में बात करें तो एक ऊथिका के अंदर एग की संख्या कितनी होती है? 14 टू 16 एग होते हैं। और एक फीमेल जो है ऐसे कितने एक बार में ऊथिका बनाती है? 9 टू 10 ऊथिका बनाती है। तो मल्टीप्लाई करने के बाद अप्रॉक्स कितना आया? 150 एग हो गए, है ना। और अगर मान लीजिए आपके पास फीमेल टोटल कितनी है, यहाँ पे 10 फीमेल है एक घर के अंदर, तो मल्टीप्लाई करने के बाद कितना आएगा संख्या? ये अप्रॉक्स आंसर आएगा 1500। तो एक फीमेल जो है वो कितने, नहीं 10 फीमेल जो है वो कितने एक बार में 1500 बच्चे पैदा कर सकती है, है ना। Therefore population of cockroach, population of cockroach increase very fast. ठीक है, तो ये फर्टिलाइजेशन के बारे में इतनी कहानी थी इसमें। और, अ, फिर उसके बाद बाकी ncert में पढ़ लेना कि ये जो ऊथिका जो आपको पर्स लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं, ये फीमेल जो है वो जनरली कहाँ पे प्लेस करती है इनको? जो हमारा किचन है, किचन में सिंक होता है, सिंक के नीचे जनरली Cockroach आपको छोटे Cockroach वहाँ पे ज़्यादा दिखाई देंगे, हैं। तो फीमेल Cockroach एक सेफ प्लेस ढूंढती है इन ऊथिका को प्लेस करने के लिए, और ये सेफ प्लेस जनरली उनको कहाँ पे मिलता है? सिंक के नीचे, क्योंकि वहाँ पे खाना भी थोड़ा मॉइस्चर भी होता है, वहाँ पे पानी होता है ना, तो मॉइस्चर भी होगा, एंड प्लस वहाँ पे जो एरिया है वो आपको डार्क देखने को मिलेगा, एंड उसमें जहाँ पे दीवारों के अंदर छोटे छोटे क्रैक होते हैं, उन क्रैक के अंदर ले जाके उन ऊथिका को प्लेस कर देगा। ये हो गया। अब उसके बाद नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इसमें मॉर्फोसिस की metamorphosis के बारे में। हालाँकि metamorphosis, आप एक छोटे Cockroach को देखिए और एक बड़े Cockroach को देखिए, और फिर आप एक एम्फीबियन का लार्वा देखिए, टैडपोल, और फिर एडल्ट को देखिए, तो आप फ्रॉग के अंदर लार्वा को देखोगे, एडल्ट को देखोगे, दोनों बहुत अलग लगते हैं। पर Cockroach में तो ऐसा कुछ है ही नहीं है। बेबी Cockroach को आप आसानी से पहचान सकते हो ना कि हाँ ये बच्चा किसका है, है ये बच्चा किसका घूम रहा है, Cockroach का घूम रहा है ना। तो इसका मतलब हुआ क्या कि छोटा बेबी, मतलब जब metamorphosis होगा और जब एडल्ट बनेगा तो उसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस हो ही नहीं रहे, और सिंस वहाँ पे ज़्यादा चेंजेस हो ही नहीं रहे तो दैट्स वाई हम इस metamorphosis को कभी ट्रू metamorphosis मानते भी नहीं है। हालाँकि <clears throat> इस दौरान जो है सिर्फ 3 चेंजेस होते हैं। छोटा Cockroach साइज में बड़ा हो जाता है, उसके अंदर सेक्सुअल ऑर्गन ऑर्गन्स ऑर्गन्स डेवलप हो जाते हैं एंड प्लस उसमें विंग्स डेवलप हो जाते हैं। एक छोटे बेबी के cockroach में और एक बड़े एडल्ट में इतना ही फ़र्क होता है तीन चीज़ों का। तो metamorphosis के अंदर सिर्फ ये तीन चेंजेस उसको करने होते हैं, है ना। सो दैट्स वाई हम लोग बोलेंगे कि ये metamorphosis जो है not consider as a true type, है ना। और इस तरह की metamorphosis को हालांकि आप देखो कोई जूलॉजी तो पढ़ नहीं रहे हो बीएससी एमएससी में, जहाँ पे बहुत सारे इंसेक्ट है, उन बहुत सारे इंसेक्ट के अंदर metamorphosis बहुत सारे तरह का होता है। आपको सिर्फ एक बात रटनी है कि cockroach के अंदर metamorphosis जो टाइप होता है उसको बोलते हैं पूरो मेटा metamorphosis. क्या बोला जाएगा? पूरो metamorphosis. ये मॉर्फोसिस का टाइप होता है कहाँ पे? Cockroach के अंदर। बस इतनी बात है आपको याद रखनी है, है ना। अच्छा, अब ये मान लो कि आपके पास फर्टिलाइज्ड एग था cockroach का, फिर इसके बाद यहाँ से क्या बनेगा? लार्वा। हम यहाँ पे शब्द लार्वा नहीं यूज़ करते, शब्द यूज़ करते निम्फ। क्या शब्द यूज़ करते हैं? यस, निम्फ। और फिर निम्फ जो है वो फाइनली कन्वर्ट हो जाता है किसमें? एडल्ट के अंदर। किसमें कन्वर्ट होगा? एडल्ट के अंदर। तो यहाँ से लेकर ये पूरा जो स्ट्रक्चर होता है इसको क्या बोला जाएगा? ये पूरा जो स्टेज है इसको क्या बोला जाएगा? निम्फ। और निम्फ में और एक एडल्ट में फ़र्क क्या है? एक तो मैंने बोला था कि इसका जो साइज़ है वो क्या होगा? साइज़ आपको छोटा देखने को मिलेगा, स्मॉल। जबकि जो एडल्ट cockroach होते हैं वो साइज़ में क्या होते हैं? हैं? इनका साइज़ इंक्रीज हो जाता है, लार्ज साइज़ होगा। प्लस इसके अंदर जो विंग्स होंगे वो क्या होंगे? एब्सेंट होंगे। यहाँ जाके इसके अंदर विंग्स जो है वो प्रेजेंट होंगे। एंड इसके पास जो गोनेड्स है, टेस्टिस और ओवरी, वो इसमें एब्सेंट होते हैं। और यहाँ जाके क्या होते हैं? गोनेड्स जो है वो डेवलप हो जाते हैं। और रिप्रोडक्शन करना किसकी प्रॉपर्टी होती है? जुवेनाइल फेज की होती है कि एडल्ट फेज की होती है, है ना। तो इसकी जो जुवेनाइल फेज होता है, इस जुवेनाइल फेज को हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं यहाँ पे? निम्फ बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक और शब्द आता है इंस्टार। ये क्या होता है? देखो ये जो निम्फ है वो एक ही बार में एडल्ट नहीं बन जाएगा, ये टोटल ऐसा थर्टीन टाइम करता है। थर्टीन टाइम कैसे? जैसे पहले मान लो सपोज करो कि फर्स्ट इंस्टार है, फिर इसके बाद सेकंड बना, थर्ड बना, फोर्थ बना, और इस तरह से इंक्रीज होती होती लास्ट में ये बनता है थर्टींथ, और फिर थर्टींथ के बाद फिर फाइनली बन जाता है कौन? एडल्ट। कौन बन जाएगा? तो यहाँ पे फर्टिलाइज्ड एग और उसके बाद में तो ये आपको cockroach कभी भी अपना साइज जो है एक बार में नहीं बढ़ाता है। पहले वो क्या करेगा, जैसे ये इसका फर्टिलाइज्ड हुआ और ये पहला फर्स्ट इंस्टार स्टेज बन जाएगी, और इस इंस्टार हर एक सिंगल स्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं? इंस्टार बोलते हैं। हर एक सिंगल स्टेजेस को क्या बोला जाएगा? इंस्टार बोला जाएगा। और ये इंस्टार जो है वो अपना साइज कैसे इंक्रीज करेगा देखो, तो जब ये एक फेज से दूसरे फेज में जब एंटर होगा तो कॉमन सेंस की बात है कि इस दौरान ग्रोथ हार्मोन जो है बढ़ जाएगा और ग्रोथ हार्मोन का सिक्रेशन बढ़ेगा। पर प्रॉब्लम ये कि बेटा cockroach के बाहर तो एक्सोस्केलेटन है, और जब तक आपको किसी कैप्सूल में पैक कर दिया जाए, चारों तरफ अगर आपकी प्लेट्स लगा दी जाए, तो क्या आप ग्रो कर पाओगे? नहीं। तो जैसे ही इसको metamorphosis करना होगा, एक इंस्टार स्टेज से दूसरी इंस्टार स्टेज में जब एंटर होना होगा तो पहले उसको अपना एक्सोस्केलेटन हटाना पड़ेगा। तो ये क्या करना पड़ेगा, इसको एक्सोस्केलेटन को क्या कर देता है, ये शेड ऑफ कर देगा, रिमूव कर देगा। एंड रिमूव करने के बाद इसके अंदर सिक्रेट होता है growth hormone, and growth hormone की वजह से इसका साइज जो है वो हल्का सा इंक्रीज होगा। अब साइज इंक्रीज हो गया और ये इंस्टार पहली स्टेज से कहाँ पे एंटर हो गया, दूसरी स्टेज में एंटर हो गया। और एंटर होने के बाद अब वापस दो ढाई महीने तक, चार महीने तक वो इसी फेज में सर्वाइव करेगा। तो तब उसको प्रोटेक्शन के लिए वापस इसमें क्या बनाना होगा, है? तो इसमें होता है रिफॉर्मेशन ऑफ, रिफॉर्मेशन ऑफ क्या हो जाएगा, एक्सोस्केलेटन। और इसमें एक्सोस्केलेटन वापस क्या है, डेवलप हो जाएगी। फिर वो इसी सेकंड इंस्टार स्टेज में तीन चार महीने तक सर्वाइव करेगा। फिर उसको याद आएगी कि अरे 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 हमें तो ग्रोथ करनी थी, तो फिर से वापस क्या करेगा, वो अपना एक्सोस्केलेटन शेड ऑफ कर देगा, है ना। और फिर ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट होगा, अपना साइज बढ़ा लेगा। और साइज बढ़ाने के बाद वो कहाँ पे आ गया, सेकंड स्टार स्टेज में आ गया। और फिर वापस एक नया एक्सोस्केलेटन रिफॉर्म कर लेगा। दो चार महीने तक उसी स्टेज में सर्वाइव करेगा, फिर वापस ये रिपीट, दो चार महीने तक उसी स्टेज में सर्वाइव करेगा, फिर से रिपीट। और ये करते करते पता है उसको कितना टाइम लग जाता है, निम्फ से लार्वा बनने में उसको करीबन दो से ढाई साल लग जाते हैं। जैसे दो चार महीने इस स्टेज में, फिर दो चार महीने इस स्टेज में, फिर दो चार महीने इस स्टेज में, यहाँ तक आते आते उसको कितना टाइम लग जाता है, दो से ढाई साल लग जाते हैं उसको, है ना। और ये इंपॉर्टेंट याद रखना कि इसकी जो थर्टीन्थ स्टेज होगी, मतलब ऐसा कितनी बार होता है, तेरह बार होता है, थर्टीन टाइम। तो इसका जो थर्टीथ स्टेज होगा, इस स्टेज में जाके जाके इसका साइज ऑलमोस्ट एडल्ट के जैसा हो जाता है। लास्ट वाली जो निम्फ की स्टेज है, लास्ट निम्फल स्टेज जो है और एडल्ट का साइज एग्जैक्टली सेम होता है दोनों का, क्योंकि यहाँ तक साइज उसका प्रॉपर इंक्रीज हो चुका है। बस इसमें बन, बनाने क्या होते हैं, अब इसमें डेवलप हो जाते हैं विंग्स, नहीं विंग्स पैड डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। और इसमें गोनेड्स नहीं बनेंगे बेटा, पर गोनेड्स जो है वो डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये स्टार्टिंग कहाँ पे होगी, ये स्टार्टिंग होती है कहाँ पे है, थर्टीएथ स्टेज के अंदर। तो थर्टीएथ स्टेज में और एडल्ट में बस इतना ही डिफरेंस है, साइज दोनों का सेम रहेगा। फर्क क्या होगा, इसमें विंग्स होते हैं, इसमें विंग्स पैड होते हैं, और इसमें गोनेड्स तो पूरी तरह से डेवलप हो चुके हैं और वो रिप्रोडक्शन शुरू कर चुका है, जबकि यहाँ पे क्या होंगे, गोनेड्स जो है वो डेवलप होना स्टार्ट हुए हैं। कोई परेशानी इसमें नहीं। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, ये आप लोग जो metamorphosis पढ़ रहे हो ना कि एक से दूसरी स्टेज में वो कन्वर्ट हो रहा है, और ऐसा टोटल कितनी बार हो रहा है, तेरह बार हो रहा है, तो ये पूरा का पूरा कौन कंट्रोल करता है? Obviously nervous system. Nervous system खुद नहीं रेगुलेट करेगा, वो काम करवाता है हार्मोन्स के थ्रू। तो नर्वस सिस्टम सिग्नल देता है किसको? हार्मोन्स को, मतलब ग्लैंड्स को। तो यहाँ पे हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होगा। तो हार्मोन्स कौन से होते हैं? तो ग्रोथ हार्मोन की वजह से तो इसका साइज बढ़ेगा, है ना। एक हार्मोन होता है जिसका नाम है एक्डाइसन हार्मोन, एक्डाइसन हार्मोन, जिसको हम लोग और बोलते हैं क्या, मोल्टिंग हार्मोन, एक्डाइसन हार्मोन, या फिर इसको बोला जाता है क्या, मोल्टिंग हार्मोन बोला जाता है। ये इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है। हालाँकि इसमें एक जुवेनाइल हार्मोन भी होता है। जुवेनाइल हार्मोन जब हमने बोला ना कि दो चार महीने इसी स्टेज में सर्वाइव करेगा, तो इसको जुवेनाइल रखने के काम कौन करेगा, जुवेनाइल हार्मोन का। तो क्या मैं बोल सकती हूँ कि जब एक स्टेज से दूसरी स्टेज में जब वो ट्रांसमिशन जब चलता है तो जुवेनाइल हार्मोन मिनिमम हो जाता है, लो, एंड एक्डाइसन हार्मोन क्या होता है, मैक्सिमम हो जाता है। metamorphosis के दौरान एक्डाइसन हार्मोन क्या होगा, मिनिमम हो जाएगा, नहीं मैक्सिमम हो जाएगा, हाई हो जाएगा, और जुवेनाइल हार्मोन क्या होगा, लो हो जाएगा। बस सुन के छोड़ दो, बाकी इंपॉर्टेंट आप बस ध्यान रखना कि एक्डाइसन या फिर मोल्टिंग हार्मोन होता है, ठीक है। इतनी सी बात थी। अब लास्ट में cockroach का आता है कौन सा, सिग्निफिकेंस। Cockroach पता ही है किसी काम के नहीं है, है? नहीं नहीं काम के बेटा सुनो, एक तो बीमारियाँ फैलाने के लिए काम के हैं, खाने को कंटामिनेटेड करते हैं ये लोग, नाली से निकलते और फिर खाने में आके बैठ जाते हैं, ठीक है। तो एक तो क्या होते हैं, ये डिजीज़ के कैरियर हो गए, एंड दूसरा है, दूसरा आप देख लेना क्या होता है, तो है ना। चलो कंटामिनेशन ऑफ फूड हो गया, हाँ, और दूसरी होती है डिजीज़ के कैरियर होते हैं, ठीक है। तो ये दो इसके सिग्निफिकेंस हो गए। एंड लास्ट पॉइंट, आप लोगों ने कभी पेस्ट कंट्रोल के बारे में सुना है? वो आते हैं पेस्ट कंट्रोल है, घर में लाके धुआँ धुआँ कर देते हैं, फिर आपको बोलते हैं पाँच छः घंटे घर से बाहर रहो, है, और फिर वो चले जाते हैं और cockroach तो मरते ही नहीं है। तो बेसिकली उस पेस्ट कंट्रोल में है क्या? नहीं, आजकल जो पेस्ट कंट्रोल है वो अलग है, उसमें तो लिटरली बहुत ज़्यादा हार्मफुल केमिकल होते हैं जो मार ही देते हैं उनको। पर पुराने टाइप के जो पेस्ट कंट्रोल आते थे उसमें हम ऐसा ना जीवन को किल करने में थोड़ा हम बिलीव नहीं करते कि मारना नहीं चाहिए, है ना। तो पुराने टाइम के जो पेस्ट कंट्रोल आते थे उसमें बेसिकली जो केमिकल होता था वो केमिकल इसमें एक्डाइसन हार्मोन को सिक्रेशन को ब्लॉक कर देता था। तो जब तक एक्डाइसन हार्मोन सिक्रेट नहीं होगा metamorphosis नहीं होगी। तो जो cockroach है जिस स्टेज में है उसी स्टेज में क्या होंगे, उनका फुल स्टॉप लग जाता था और वो आगे एडल्ट कभी बन नहीं पाते थे। और रिप्रोडक्शन करना किसकी प्रॉपर्टी होती है, एडल्ट की प्रॉपर्टी होती है। और जब तक एडल्ट नहीं बनेंगे रिप्रोडक्शन होगा नहीं, cockroach की पॉपुलेशन नहीं बढ़ेगी। एंड फिर जो cockroach जिस स्टेज में है दो चार महीने उसी में सर्वाइव करेंगे एंड फिर मारे जाएँगे।
ठीक है, चलो तो ये कहानी कंप्लीट हो गई किसकी, cockroach की। लिख लो।